यह लोटस टैमपल ऐसा है कि जहां पर किसी भी धरम की फूजा नहीं होती है यानि कि सिर्फ एक शान्ती अंदर जो लोग बैड़ते हैं शान्ती के साथ में और एक प्राथना करते हैं दिल से तो उसमें मतलब दिल की फीलिंस शेयर करते हैं और वहाई धरम इसका एक नाम दे कालकेजी रेल्बे स्टेशन ये कि भो आप देख सकते हैं जो फड़े ॅलिख वाई है कालकेजी मंदिर तो इहीं पास मैं लोटस टैमपल यहां पर बहुत बड़ा मंदिर है और यह रास्ते ils समझा रहे हैं लोटस टैमपल तो लोटस टैमपल कि और यहां से हमने 10000 कदम कालकजी मंदरी स्टेशन से चलना पड़ता है पैदल तो यहां पर बहुत बढ़ी लाइन भी लगी रहती है इसी जो आपको रोड टैप कर देखता होगा इस पर बहुत बढ़ी लाइन देखें जरह कितनी बड़ी लाइन है अंग्रेज बहुत ज्यादा आते हैं और यहां प कि इसमें कोई फीस नहीं आते हैं कोई चार्ज नहीं जाता है और यहां पर चेक इन होती है कि अंदर आप फाना नहीं ले जाएं चेक इन बहुत सख्त है और यह फ्री है सेबा अंदर जाने के लिए काफी समय बाद बहुत लंबी लाइन थी है तो हमारे जश्ट यह सामें लोटस टैंपल है और अब मैं रास्ते से ही हूं उसके करीब जाएंगे तो थोड़ी क्वाइलिटी कवर करेंगे चौबिस घंटे जब लोग खाली होते हैं तो यहां पर घूमने जरूर आते हैं आसपास के लोकल के जो लोग होते हैं और बाहर से भी इस लोटस टैंपल को जो वाहुला ने जिसकी इस्तापन की है उसको देखी लिए जरूर आते हैं देखिए आप इस लोटस टैंपल जो कमल मंदर भी बोलते हैं इसके आसपास में गार्डन जैसा है बड़ा ही खुबसूरत और दरखत भी बहुत बहुत अच्छे हैं पौदे और अंदर जाना मन यानि कि आप किसी गार्डन कंदर नहीं जा सकते हैं जो रोड़ आपको दिखते होंगे इनी रोड़ पर आप चल सकते हैं तो बहुत साय लोग ऐसे फोटो क्लिक कर रहे हैं तो इस वक्त जो मैं हूँ बिलकुल रास्ते पर हूँ सामने फ्रेंट पर से लोटस टैंपल रहा है तो हुम दूसी रास्ते चलते हैं यहां पर लेकी दूसी रास्ते लोकस पार पेनने कि मद्धा अंधर दो होमने जेनि तेर्समें और यहां बःते हैं राटे में और इसलोले किसी आाप है कि यहां पर आसपास के बच्चे जो स्टुडेंट है पढ़ने वाले वो भी हाँ पर बहुत सा आते हैं और अंदर जाते हैं और घूंते हैं यह बहुतर जगा आए घूं नहीं है इसके काफी नजदीक पहुचने वाले हैं और शायद उन पर जाएंगे इसके बारे में आपको थोड़ा से बताएंगे और वहां पर शूज बगएरा जो चीजा आप पहनते हैं पैरों मैपने वहां जम्मा होती हैं तो शायद तभी अंदर जाने की आपको परमीशन देते है तो यहां पर आप खाने पीने की कोई वी चीज नहीं रा सकते क्योंकि मना है यहां पर ही बहुत है जो दूसरी आस पर चलती है फिलाल तो वह रास्ता भी बन रहे पताने की हो सब्सक्राइब समतिन दो बजी कर आस पास में खुली है विल्कुल आज खोनने का उनका मनना हो हो सकता है फिलाल तो अब उसके उपर से धूब बहुती शदी बहुत सक्त है और एकदम बिल्कुल चेहरे पर ऐसे अटैक कर रही है जिस तरह से खुछ थपड़ मारता है तो खैर अब लिग जादा है तो यह नीचे को कुछ इंटरफेस है जो रास्ता बंद कर दी गए थी तो सफाई हो रही है अभी तो यह इस तरह का है चार तलाब है यह चोटा सा सामने है और दूर इस सैट से हैं आप देख सकते हैं और यह पूरा कमल मंदिर रही हो रही है कमल मंदिर के मीचे बहुत ही जल्डी से पुली बना दिया है और अगे चूटेश के अंदर रख लिये तो अब उपर चलते हैं थोड़ा दिखाएंगे फिर निकलते हैं यहां से आपको दिखा दिया था और मैं इसके अंदर नहीं पहुंच पाया था पिछली वार भी बहुत ज्यादा थी और भूब बहुत तेज है और ठोड़ा भूब का भी टाइम हो रहा है जबी सुवे नाश्ट कर किया था घूमते-घूमते लगए लगी तो मैं ब्लॉक का आइंड ब्लॉग आपको जरूर पसंद आयागा तो वीडियो अगर यह आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राब करें यह आप देख सकते हैं यह खूब सूरज की जो लाइट है लाइट तो ऐसे कुछ वीज़ाय था और चलते हैं जैहन और सपोर्ट कर सब्सक्राइब की हमारी चैनल को यार और शेर वीक और हमारी वीडियो को तो चलते हैं जहन मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ